Hello friends, एक बार फिर वेलकम करता हूं आपको अपने चैनल पे जिसका नाम है बागवानी। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो Adenium arebicum के बारे में है। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आ रहे थे सर कि हम arebicum में लीफ की प्रूनिंग क्यों करते हैं। जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये पौधे एग्जीबिशन लेवल के पौधे हैं जिसमें आप देख रहे होंगे कि लीफ बहुत कम है या है ही नहीं। तो ये क्यों किया जाता है फ्रेंड्स, आज इस पे हम बात करेंगे। लीफ प्रूनिंग आपको करनी है या नहीं करनी है उस पर भी बात करेंगे। और जैसे कि आप मेरे ये पौधे देख रहे हैं, मैं आपको थोड़ा सा एक बार दिखा दूं कि आप देख पा रहे हैं कि वहाँ से लेके एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और एक यहाँ पे है दस। ये टोटल दस पौधे मैंने मंगाए थे, जिसमें से एक जो है मेरा ये वाला पौधा जो था, ये मेरा वही बिग वन वाला पौधा था जो ख़राब हो गया, जिसको मैंने बचाया था। तो अभी ये ग्रोइंग पीरियड में है। और बाकी आप देख पा रहे होंगे जितने भी पौधे हैं मेरे, ये सभी के सभी जो है अच्छे से चल गए हैं। दो प्लांट मैंने जो है ऑवेसम का भी लगाया था इसी मीडिया में, जो कि आप देख पा रहे होंगे कि अब सही हो गया है। इसको कि देखा जाए कि इसका रिज़ल्ट कैसा है, तो ओवरऑल अभी दस से बारह दिन हुए हैं, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। तो आप देख पा रहे हैं कि इनके कोडेक्स भी काफ़ी मैच्योर हो चुके हैं। आप जैसे देख पा रहे होंगे, मैं आपको एक दिखाऊं ये उठा के, ये देखिए, आप मेरे पुराने वीडियोस देखिए, इस पर मैंने चार से पाँच वीडियो पहले भी बनाई है। तो ये उसका नेक्स्ट पार्ट है कि लीफ प्रूनिंग क्यों की जाती है और कैसे की जाती है। आप देख पा रहे होंगे कि मेरा जो कोडेक्स है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा डेवलप है। मेरी पुरानी वीडियो जा कर के एक बार सभी जो चार पांच पार्ट मैंने अपलोड किए हैं, आई थिंक चार पार्ट हैं, वो चारों को देख लीजिएगा। और कैसे पौधे मंगाने हैं, कहाँ से मंगाने हैं। ये मैंने दस जो है एकदम रेयर वैरायटी, रेयर कहें या यूँ कहें कि जो एकदम फेमस वैरायटी है, मैंने वो मंगाया है। तो उसमें से जो है ये दसों के दसों मेरे पास हैं। आप देख रहे हैं कि वहाँ एमराल्ड ब्रेसलेट है, एमराल्ड क्राउन भी है, वैंग वैंग है। यहाँ पे आप बहुत सारे जितने भी नाम हैं मैंने ऑलरेडी जो है पहली वीडियो में, जिसमें मैंने लिखा था कि Adenium arebicum कहाँ से purchase करें, क्या है, ये सारी चीज़ें डिटेल में दी है, वहाँ से आप देख सकते हैं। जैसे कि ये नंबर आपको नीचे दिख रहा है स्क्रीन पे, ये यहीं से मैंने मंगाया है, राजीव कुमार जी हैं, उन्हीं से मंगाया था ये। तो ये पौधे बहुत ही मतलब अभी जितनी इनकी ग्रोथ है, जितना इनका कोडेक्स है, एक महीने दस या पंद्रह दिन हो चुके हैं, यानी यूँ कहें कि चालीस से पैंतालीस दिन या पचास दिन के करीब हो गए हैं। और इनके कोडेक्स जो हैं डबल से ट्रिपल हो चुके हैं। तो ये वैरायटी के ऊपर डिपेंड भी करता है और मेन चीज़ है कि जब आप ओरिजिनल अच्छे प्लांट पाते हैं तो उस पर भी निर्भर करता है। आप मेरे पौधे की जो है कंडीशन देख करके अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ग्रोथ इसकी कैसी है और कितना जो है ये पौधा अच्छे से चल रहा है। अब हम बात कर रहे हैं फ्रेंड्स कि प्रूनिंग हमें क्यों करनी चाहिए।
तो प्रूनिंग का जो सबसे मेन फंडा होता है फ्रेंड्स वो ये होता है कि arebicum की जितनी ज़्यादा हम लीफ प्रूनिंग करेंगे, लीफ प्रूनिंग का मतलब है पत्तियाँ हटाएंगे, जो कि आपको मैंने स्टार्टिंग इमेज दिखाया था। अगर हम पत्तियाँ हटाते हैं तो इसका जो फूड सप्लाई होता है वो पत्तियों के द्वारा अवशोषित किया जाता है। जैसे नीचे हम कोई भी माइक्रो न्यूट्रिएंट डालते हैं या मीडिया में जो भी हमारी पहले से मीडिया बनाए गए थे तो उसमें खाद वगैरह जो हमने डाले थे, और सॉइल मेकिंग जो इसका मैंने मीडिया बनाया इसकी भी वीडियो है। आप स्टार्टिंग के चार पांच वीडियो जब देख लेंगे मेरे, उसे मैंने नंबरिंग करी हुई है, तो वो आपको पूरे डिटेल में मैंने ए टू जेड सब कुछ कवर कर रहा हूँ। ये पूरी मेरी सीरीज चल रही है, आई थिंक ये पाँचवा वीडियो है। तो आप जो है उनको देख लेंगे तो आपको सारी डाउट, जैसे जो चीज़ मैं बता रहा हूँ, जैसे बता रहा था कि भाई मीडिया, तो ये मीडिया का भी वीडियो पहले है, और क्या खाद दिया है, दो तीन फर्टिलाइज़र मैंने बताए हैं जो सीक्वेंस वाइज कैसे कैसे कितने कितने दिन पे देने हैं, वो सारी चीज़ें हैं। तो ये जो है लीफ प्रूनिंग, जो भी इसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं ये पत्तियों के द्वारा खींच लिए जाते हैं, तो जिससे क्या होता है कि पत्तियां बढ़ती हैं, ब्रांचेस निकलते हैं, लेकिन कोडेक्स बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं हो पाता है। दूसरी चीज़ है कि जब भी हम फ्लावरिंग के लिए कोशिश करते हैं तो फ्लावरिंग के लिए भी हमें थोड़ा सा जो है इसमें कुछ परिवर्तन लाने पड़ते हैं, पत्तियों को काटना पड़ता है, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लीफ प्रूनिंग का सबसे मेन फंडा ये है फ्रेंड्स कि जितनी ज़्यादा हम arebicum की लीफ प्रूनिंग करेंगे उतना ज़्यादा ये पौधा डेवलप करेगा, यानी उसके कोडेक्स की जो मोटाई है वो बढ़ेगी। तो हमें जो है लीफ प्रूनिंग इसीलिए करनी चाहिए कि जितनी फूड सप्लाई है वो पत्तियों में ना जा करके इसकी ऊपरी ग्रोथ पे और इसके कोडेक्स पे, क्योंकि arebicum फ्रेंड्स हर तरह से न्यूट्रिएंट्स खींचता है, वो पत्तियों से भी लेता है, वो कोडेक्स से भी लेता है, वो रूट से भी लेता है। तो हमें जो है रूट से अगर हमें सप्लाई लेनी है तो पत्तियों को काट देंगे तो सारा फूड जो है ब्रांचेज़ में और इसके कोडेक्स में इकट्ठा होगा, जिससे कोडेक्स इसका जो है एक्सपेंड करेगा, फैलेगा। तो हम कैसे करेंगे प्रूनिंग, इसके लिए आपको एक ली, आपके पास एक एकदम क्लियर जो है ब्लेड होना चाहिए, साफ़ सुथरा ब्लेड, ये नहीं कि ऐसा कुछ हो। वैसे भी कोई दिक्कत नहीं है, पुराने ब्लेड से भी काट सकते हैं, लेकिन जो जितना शार्प होगा उससे आपका काम उतना ही अच्छा होगा। देखिए न्यू ब्लेड्स को मैंने ऐसे दो बार में काट लिया, अब दो बार में हम यूज भी कर सकते हैं। तो ये ले लेना है आपको। और इसकी जो लीफ है, जैसे कि ये लीफ है इसकी, तो मैं इसको थोड़ा सा आपको दिखा दूँ। ये जैसे इसकी लीफ है, इस लीफ को हमें जब काटना है तो हमें बस ये ध्यान देना है कि जो एकदम टिप की लीफ होगी उसको छोड़ देना है, जो एकदम छोटी, जैसे ये छोटी लीफ है इसको छोड़ देना है, क्योंकि ये सप्लाई को खींचती है, जो नीचे का फूड है उसको खींचती है। और नीचे के जितने भी साइड हैं सारे पत्तियों को हमें प्रून कर देना है, ट्रिम कर देना है, वो भी इतनी इतनी। जैसे कि मैंने ये पत्ती है तो यहाँ से मैं इसको काट दूँगा ऐसे। ये बहुत ही नाजुक होती हैं और आप जैसे ही एकदम क्लीन ब्लेड लगाएंगे तो वो पत्तियाँ जो है गिर के ख़त्म हो जाएंगी, मतलब वो तुरंत कट जाएंगी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ऐसे ऐसे करके आप जो है आराम से इसको सावधानी से काटिएगा। इसमें लिक्विड होता है थोड़ा सा, हल्का सा पॉइजनस भी होता है, तो बहुत सावधानी से काम करेंगे। ऐसे सारी पत्तियाँ फ्रेंड्स आपको आराम से करके कि कोई चीज़ और डैमेज ना हो, कोई ब्रांच ना डैमेज हो, ऐसे करते करते आपको सारी पत्तियाँ निकाल देनी है। अगर आपके पास पास कैंची है तो कैंची से भी काट सकते हैं, नहीं तो आप ब्लेड से सबसे आसानी से कट जाता है ये। तो आपको ये सारी लीफ प्रूनिंग ऐसे कर देनी है। और ये भी ध्यान देना फ्रेंड्स, जब आप लीफ प्रूनिंग करेंगे तो आप वाटर बहुत ज़्यादा नहीं देंगे। वाटर देंगे थोड़ा-थोड़ा देते हैं, जैसे कि मॉइस्चर, जब आप पत्तियां ही नहीं रहेंगी तो मॉइस्चर आपको बहुत ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि कोडेक्स में ऑलरेडी पानी भरा होता है। तो ऐसे ऐसे फ्रेंड्स सारी पत्तियों को हम ट्रिम कर लेंगे। तो आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स कि ये सारी चीज़ें मैंने कर दी। अब हमें करना क्या है फ्रेंड्स कि हमने जैसे पत्तियां हटा दी, तो ये पत्तियां आप देख रहे हैं सभी हटने के बाद आपको इसका स्ट्रक्चर कुछ अलग दिख रहा होगा, क्योंकि ये जो आप पहली वीडियो से मिलाएंगे आप देख रहे हैं थोड़ा सा पौधा टेढ़ा हो गया। ये एक्चुअली टेढ़ा इसलिए हुआ है फ्रेंड, ये अपने आप सीधा भी हो जाएगा, क्योंकि कोडेक्स नीचे से थोड़ा सा किधर एक साइड में बढ़ा होगा तो ये चीज़ हो गई होंगी। ये धीरे धीरे अपने आप को सही कर लेगा, मेंटेन कर लेगा और सीधा हो जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं कि कोडेक्स जब मैं लाया था, आप ये पौधा भी मिला सकते हैं, कैंगनी और नोंगनी करके ऐसे कुछ इसका पौधे का नाम है। तो ये आप देख रहे हैं कोडेक्स इसका कितना, मेरे हाथ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना मोटा हो गया है। तो ये रही फ्रेंड्स प्रूनिंग की बात। और ये आप देख रहे हैं जो भी लीफ मैंने कट की है ये धीरे धीरे अपने आप ड्राई होके गिर जाएंगे और, और वहाँ से कुछ और नई ब्रांचेस बन जाएंगी। तो ये प्रूनिंग का एक बहुत ज़्यादा ख़ास, अ, समझिए कि एक प्रॉपर्टी है कि जितना ज़्यादा हम लीफ प्रूनिंग करेंगे उतने ज़्यादा ब्रांच बनेंगे और उतने ज़्यादा कोडेक्स आपका मोटा होगा, जो कि arebicum की एक ब्यूटी होती है कि जितना मोटा आपका कोडेक्स होगा उतने ज़्यादा ये खूबसूरत होगा और ये बोनसाई लुक में आएगा। तो फ्रेंड्स इसके बाद हमें क्या करना है, हमें एक बार जैसे लीफ प्रूनिंग करने के बाद हमें इसमें तुरंत जो है 10 से 15 मिनट के बाद जैसे ही आप प्रूनिंग कंप्लीट करते हैं, हमें फंगिसाइड का सोल्यूशन बना के 1 से 2 ग्राम फंगिसाइड का सोल्यूशन बना करके पूरे अच्छे से जो है पौधे को नहला देना है। मतलब जो भी हमने लीफ कटिंग की है या कुछ भी है, कोई भी चीज़ें हैं वहाँ पे कोई किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन ना हो, इसलिए हम इसकी लीफ प्रूनिंग कर देंगे अच्छे ये फंगिसाइड का स्प्रे कर देंगे। फ्रेंड्स, तो ये रही इसकी बात। और बाकी चीज़ें कुछ खास टिप्स, जैसे कि प्रूनिंग कब करनी है, बारिश हो रहा है, लगातार बारिश हो रही है, आपने बाहर रखा हुआ या ऐसे जगह रखा हुआ है जहाँ पे इसमें थोड़े बहुत पानी के छींटे भी पड़ रहे हैं, बौछार भी पड़ रही है, तो उस टाइम आपको प्रूनिंग नहीं करना है। जब धूप हो जाए, एक से दो दिन लगातार धूप हो रही है, तब आप इसको प्रूनिंग करिए, ताकि इसमें फंगल इन्फेक्शन होने का चांस बहुत ही कम, जीरो हो जाए। तो फ्रेंड्स, ये काम आपको करना है। दूसरी चीज़, जो फर्टिलाइज़र मैंने इसके बताए हैं वो क्या प्रूनिंग के टाइम देने हैं? जी हाँ, देने हैं, लेकिन आपको जो मैंने एक बताया था कि एन पी के और वो वाला, वो आपको नहीं, शायद तीसरी वीडियो में या चौथी वीडियो में मैंने बताया है, वो फर्टिलाइज़र नहीं, सिर्फ माइक्रो न्यूट्रिएंट उस समय डालेंगे जो मैंने पहले या दूसरा वीडियो में बताया है कि जो फर्स्ट फीडिंग होगी वो क्या होगी, वही देना है जब तक इसमें से फिर से new branch, new shooting start ना हो जाए। तो ये पंद्रह से सोलह दिन में फिर से ये इसी तरह से पत्तियों से भर जाएगा। तो बस यही चीज़ आपको बतानी थी फ्रेंड्स कि जिन्होंने नए पौधे ख़रीदे थे, जो मेरे वीडियो के बाद से arebicum लगाना शुरू किए हैं, वो एकदम सीरीज से चल रहे थे, तो इसमें अभी आप लोग क्या करिए, प्रूनिंग करना शुरू कर दीजिए। जैसे कि आज की जो तारीख है वो आपका ये सत्रह आपका अगस्त है, तो सत्रह अगस्त से आप जो है ये सारी चीज़ें कर लीजिए। सत्रह से बीस अगस्त तक के बीच में आप ये सारी चीज़ें कर लीजिए। लीफ प्रूनिंग बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, इसको करना बहुत ही ज़रूरी होता है। ये नहीं कि आपको पत्तियाँ बड़ी सुंदर दिख रही हैं आप नहीं प्रूनिंग करेंगे, इससे ना करने से आपके पौधे को नुकसान ज़्यादा होगा। तो फ्रेंड्स ये रही बात। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी यूनिक सी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।